ये है पेरुनारी राना सिंगहम इनके दादा के दादा मिलिटरी स्कूल के टीचर थे जब मर्धू पांडी के हाथों में ये गाउं था उनकी वज़े से इनके खांदान का नाम योध्धा हो गया संस्कृती इनके जीवन शैली में देखती है लोगों को खाना खिलाना इनका सबसे बड़ा परोपकार था कम से कम रोज 50 लोगों को खाना खिलाते हैं बहुत बड़े दिम्वाले हैं ये लेकिन समय बदला और आज लोग इनके इज़ट नहीं करते पता नहीं क्यों ये अपने लिए तीसरी बार दड़की देखने आये हैं नमस्ते जीजा जी बात सुनिए बहन ने उल्टी किये शायद गर्भ से है अरे उसे पित हो गया होगा पित नहीं हुआ जीजा जी डॉक्टर ने कहा है प्रेगनेंट है माफ कीजिएगा दरसल पंडित ने मुझसे कहा था कि मेरी बीवी गर्भ होती नहीं होगी क्या हम इसे नौ मेहनी के लिए टाल सकते हैं क्या अगर बेटी हो गई तो मैं यहाँ जरूर आऊंगा वनावन मादेवी उनकी पहली बीवी है इससे इनकी चार बेटिया है बड़े दुख की बात है कि एक भी बेटा नहीं पंडि जी के हिसाब से मेरा पुत्र योग नहीं है वरना मैं आपकी इच्छा पूरी कर देती मुझे भी ऐसा ही लग रहा है यह बताओ मैं अगर दूस अपनी चोटी बहन पंजावन मादेवी की शादी अपने पती से करवा दी थी वो भी बड़े धूम धाम के साथ लेकिन भगवान का इरादा कुछ और ही था और पेरु नहीं ने तीसरी शादी कर ली चोटी बेटी मंगम्मा अपनी क्लासमेट के प्यार में पढ़ गई और प्रेगनेंट हो गई जब मा के डेलिवरी होने वाली थी तब बेटी साथ में महीने में पहुंच गए पंजावन मादेवी के प्रसय का समय भी आ गया मुझे लगता है हमारे जमिंदार फिर से बाप बने है तीन बीवियों से लड़कियां हो चुकी है मतलब इस बार लड़का ही होगा पिर से लड़की हुई है ना मुझे तो तरस आता है नो अवरतों पर सुनिए मेरी बास सुनिए अगर ये गावाल हमें आपकी वसीयत नहीं देंगी तो चलेगा हमारी बेटी भी बच्चे को जनम दे सकती है ना जी मेरे बास सुनिये जी आपको सर्फ लड़का चाहिए न आपकी ये मनों कामना चल्दी ही पूरी हो जाएगी क्या आपको बेटिया पसंद नहीं है पिता जी हेए मेरे पास आओ आओ यहां बैठो सुनो अगर मैं तुम्हें पसंद नहीं करता तो तुम्हारा नाम रानी क्यों रखता अब देखो न ये महालक्ष्मी रानी ये वैवोलक्ष्मी रानी ये संयुकता रानी जहां सी रानी और ये नई मैमान जो है ये है पदमावती रानी अपने नाम के जैसे तुम सब रानी हो और जहां भी तुम सब की शादियां होंगी वहां रानी बन कर ही रहोगी लेकिन जरा सोचू, मेरे मरने के बाद तो कोई ऐसा राजा चाहिए ना, जो तुम सब का ख्याल रखे कहानी में ट्विस्ट ये था कि उनकी बेटी मगम्मा ने एक बेटी को जनम दिया पेता जी, खुश रो बेटी, खुश रो पेता जी, आपको हमेशा से बेटा चाहिए था ना, आप इसे रखेजिए, आपने बेटे की हैसियत से इसकी परवरिश कीजिएगा मैंने घरवाले से बात कर ली है पेता जी तु भी अपने पिता की तरह बड़े दिलवाली है, तुम्हारे मुसे ये बात सुनकर बहुत खुशी हुई इसके आने की खुशी में क्यों आप 500 लोगों को खाना खिला जाए अब इसका नाम क्या रखा जाए शिव शंकर कुमार, बेटी, तुम्हारी बातों से मुझे बहुत खुशी हुई, इसे पुख़ो वैसे मैं अपने नाती को अपना बेटा कैसे बना सकता हूँ असली खुशी तो तम मिलती जब मेरा बेटा अपने खून का हो क्या हुआ, कहीं ऐसा तो नहीं, कि तुम अपनी जिम्मेदारियों से भाग रही हो अब जरूरी बात ये थी, कि सिवा गामिनी सेलवम पूरी तरह से तुम्हारा है, मगा मा उसकी मा है ये सभी लोग केले के फत्ते के लिए आएं क्या मालिक, हम सभी लोग मंदिरों में तीन दिन से लगातार प्राथा कर रहें कि आपको बेटा ही हो और आज बहुत ही अच्छा दिन है, आज वो दिन है जब मुर्गन असुरों का सर्वनाश किया था आखिर में उनका पाँच्वा बच्चा उनकी पहली बेवी से पैदा हुआ और उनकी छोटी बहन ने अपना दूसरा बच्चा पैदा किया ये है हमारे खांदान का वारिस मुझे जितनी खुशी है उतना ही डरा हुआ हूँ मैं ऐसा क्यों? अकेला बेटा और उसकी पाँच बहने सोच रहा हूँ उसके उपर कितनी जिम्यदारिया होंगी जब मेरे बेटे की सभी पाँच बहने शादी करने के बाद अपना अपना घर बसा लेंगी तो उनके बेटे, भाई, बेहन, रिष्टेदार सब के इकठा होने पर मेरा बेटा सब को कैसे सम्हाल पाएगा? इनका खांदान जो दिलेरी और इसक के लिए जाना जाता है आज वो लोग कि इसमें भाग ले रहे हैं जो एक पैल का रेस है मालिक कोडियार्ओं जिन्दाबार मालिक कोडियार्ओं मालिक कोडियार्ओं एक क्या कर रहे रे तु उसका फोटो ले रहा है तुझे यह रेज जीत कर गाउं का नाम उचा करना है गुना सिंगम नहीं जीतना चाहिए ऐसा नहीं होगा भाई पेरुनाही रणा सिंगम कन्या राशी चित्रा नक्षत्र वनावन मादेवी रिशब राशी रोहीनी नक्षत्र पंजवन मादेवी क्या मेरा भाई वहाँ पे नहीं आया है ऐसा है तो फिर मेरा आना तो बनता ही है न और यह है सबसे छोटी बहन की बेटी का पती मतलब पिता जी महा लक्ष्मी आरे बस चालू करने को बोलो ना हम लोगों को देरी हो रही है वैभव लक्ष्मी और यह दूसरी बहन का पती है दो भाईयों ने दो बहनों के साथ शादी की लेकिन दोनों भाईयों की एक दूसरे से बिल्कुल नहीं बनती कितने भी लोगों फ्रतियोगिता में जीतेगा तो मेरा भाई ही गाउं की बजाए तु भाई को सपोर्ट कर रही है कितनी स्वार्थी है पूनम रानी और यह है तीसरी बहन की बेटी जहासी रानी हमारी तरफ से मेरे भाईया हिस्सा लेते हैं उनके पती हिंद्रजीत अरे अब बस भी करो अपने भाई के दाली नमस्ते और यह है पाचवी बहन मेरे दादा की दूसरी बीवी की बेटी इनकी सिर्फ एक ही बेटी है क्या बात है यो बाई तुम लोगों ने देखा क्या तुम लोगों ने इस खुशी को कभी महसूस किया है क्या है इन बेलों को इनसान से ज़्यादा इजद दी जाती है और स्वागत किया जाता है हलो फ्रेंस रेश शुरू होने के लिए सारे बेले इंतजार कर रहे हैं मुझे पूरा विश्वास है कि मेरे आंकल गुडा सिंगम ही जीतेंगे आज की रेश में मेरी मामा ही चीतेंगे मामा का नाम क्या है उनका नाम है गुडा सिंगम शीवा गोत्रम हस्तन नक्षत्रम कन्या राशी सव बेलों की जोड़ी रेश के लिए तयार है सब लोग रेड़ी है थ्री टू वन अरे मामा जी कहां है मामा हाई अरे मामा बड़ी दो करणर बेलne करणर पाल करणर मामा अरे मामा करणर छू मैंतर कि इस मर्द रिखियों कि अवल्द उनने विल्द उनने लिखें वाज़ करें। आप देख रहे हैं कि इस पर्द्योगता पहुत जबर बस्टक्र हो रही हैं। सभी परिखों की अव्रा पूरा जूर लगा रहे हैं। देखे किसकी विजय होती है और कोफ ये फार्जी पार दे जाता है आमामा दिल धांकर देखते रहिए और गट्यों का उसावादा देखते रहिए और ये देखिए गुणा के पर शंडा है चब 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 जब दे राई जाई जाई कभी कोई आगे हो रहा है कभी कोई शीचाव रहा है लेकि कोई शीचाव रहा है जखते है कोची पे दाँ जोसे, जोसेफ, आउचोसेफ राइस शीचाव लाए मामा और कोडिया रसूर ने एक साथ पढ़ाई किये थी चौथी क्लास से वो दोनों एक दूसरे से जगड़ते ही रहते थे गरीब बच्चों के भविश्य को रोशन करने वाले मिस्टर सूरिया वो आज के इस काहिकर में यहाँ पर थोड़ी ही देर में पराय रहे हैं वो आ चुके हैं जोरदार तालियों से उनका स्वागत कीजिए बहुत बढ़िया तुम्हारे जैसे लोगों की वज़े से अफितक हमारी परंप्रा जिंदा है लाइए भाया एक माला काफी नहीं है और दो माला चाहिए मतलब मैंने तो बस गाड़ी हां की असल में भागने वाले तो यह हैं अच्छा ऐसा है क्या यह लो तालिया अब बताओ अब तो खुश हो ना तुम्हारा नाम क्या है गुरा सिंगम मैया नाम बहुत अच्छा है यह लो तुम्हारे जीत काई नाम यह लीजे दन्यवाद वैटी नाना जी यह लीजे आइसा बहुत अच्छा लग रहा है यह क्या चीज है पुदिने वाला चाहस है सहत के लिए अच्छा होता है अच्छी बात है अच्छी बात है जिस काम से आया हूं वो बता के निकलता है आने वाले चुनाओं के लिए अगर आप कहें तो मैं भी खड़ा हो जाता हूं मुझसे पूछ रहे हो अगर मैं किसी से कहूंगा तो कोई भी वोट नहीं देगा पूरे गाओ का वोट मुझे नहीं चाहिए सिर्फ आपका वोट मुझे चाहिए बहुत है क्योंकि आप इस ये पूरा गाओं ही आपका है पूरे पाँच हजाल से जादा वोट है इस गाओं में ऐसा है क्या इतने सालों से मुझे पता ही नहीं है भाई साहब कार्तिके की तरह ब्रमान का ब्रमन करने से अच्छा कि गनेश जी की तरह सिर्फ आपकी परिक्रमा कर लूँ मेरे लिए ब आप एक काम कीजिए आने वाले नौतारिक को मेरे नातिन की कान की छिदाई के रस्म है अच्छा अगर आप उस दिन आते हैं तो सबी लोगों से मुलाकात हो जाए अच्छी बात है अच्छी बात है मैं आ जाओंगा चलता हम अच्छा हमारे घर जो भी आता है मुसे ये दे सबको निमंत्र दे दिया ना कभी-कभी ऐसा होता है कि जब हमारे घर में फंक्षन होता है तो कोई नाराजगी के वज़े से नहीं आता है मैं चाहता हूं कि इस बार के फंक्षन में सभी लोग है ठीक है सबके नाम के साथ उसकी उपाधी भी लिखी हुई है यह तो फिर मेरा सिर्फ नाम लिखा उपाधी क्यों नहीं लिखी सब लोग ज्यादा पढ़े लिखेонь इसलिए साथ में उपाधी लिखी लेकिन आपने तो सिर्फ दसवी तक पढ़ाए की है डॉक्टर के साथ DR लिखा हुआ हैं एंजिनियर के साथ ER लिखा हुआ हैं प्रिंटिंग चलाने वाले वडिवेल जीजा जी के नाम के बगल में गर्व से प्रेस लिखा हुआ है मैं खेती वाड़ी का काम करता हूं तो मेरे नाम के साथ किसान लिखना चाहिए अगर किसान लि रिटार्मेंट नहीं होती है कैसे दिन आ गए हैं अपना राश्ट्रिय व्यवसाय सब को याद दिलना पड़ता है सुपब है अब जवाब दीजे महाशे अरे बेटा जी यह जो बोल रहा है वो बिल्कुल सही है मेरे ख्याल से व्यवसाय के सम्हालूंगा ठीक है आती हुआ है है हाई फ्रेंज आज हमारे परिवार में कान छेदने का फंक्शन है मेरी छोटी बहन और भाई का मेरे प्यारे घुड़ा सिंखम पूरा गाउं चौक गया उन्हें देखकर सबकी नजर सिर्फ उन्हीं पर है राजा की तरह में उनका स्वा उन्होंने पहले बता दिया था कि वो नहीं आ पाएंगे इसने उनका बैनर लगवाए छोटे जाट हुआ गया है वो अंदर है यह एक यह है जिसके पीछे सारी लड़किया घूस्फ ती रहती है और एक मैं हूँ हूँено कोई देखता तक मु यह क्या है शेह हूँ अगर आप कहा है तो ममी बापा को लेकर आती हुआ हुँ bomb खीग है आप हाँ कहेंगे तो काम चुरू कर सकता है पसीन आ रहे है, पोच लो पापा भी कह रहे थे कि जल्दी जाना है न तो उस तरफ पी किसी दिर इसको सरूल मज़च चखाऊंगी मैं सर देखो तो कैसे गुणा को इंप्रेस करने में लगी है बहुत चालाक है हो गया यहां पर विधान सभा मामा, इधर देखो यह पाँचों बहन है न एक दूसरे के करीब हैं सिर्फ ऐसा दिखाती है लेकिन अंदर यह अंदर बहुत बड़ी गुट बाजी है यह है ग्रूप A और वो है ग्रूप B समारों खतम होने दीजे पिर देखिएगा कैसे एक दूसरे के खिचाई करती है पर राडा सिंगहम जैसा नाना और गूडा सिंगहम जैसा मामा बहुत खुश नसीब बच्चों को में आज़े एक मैने में बालों आपस आजएंगे रो मत हरे आई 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 वो मेरी पहली बेटी है दूसरी बेटी तो वह हसते हैं हाँ बैट जा बैट जा आज सर्फ एक दिन के लिए उसके बाद सपने में भी कभी नहीं बैट पाएगी इस चगे को मेरी नाम पर रजिस्टर कर दिया गया है ठीक है ना मैं नहीं जाओं रजिस्टर कर दिया है अच्छा ना रहा है तो यह अब अछ्छे रूख ळूख रूख रूख लूख रूख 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 अ अब हम से अब बेटी को परनानी से आशिरवाद दिलवा दीजिए, नब्बे साल के आसपास उमर होगी। अरे सुनो, जड़ा यहाओ, चासी के बच्चों को कितने तोला सोना दिया। कुल मिलाकर अठा तोला होगा, और क्या। जब मेरी बच्ची की कान छेदने की रसम होई थी, तब तुम्हारे पापा ने छे तोले दिये थे। अठारा तोला सोना पैनाने के लिए तेरी बेटी शहर में पैदा हुई है क्या, क्यों हो साले साब? अगर रीती रिवास निभाना ही है, तो फिर एक जैसे निभाना चाहिए न, ऐसे भेद भाव क्यों करना है? हरे रे, आप लोग फिर से शुरू हो गए? जो नहीं करता है उसे तो छोड़ देते हैं आप लोग, और जो करता है उसे टोकने की आदथ पढ़ गई हम लोग की हैं? क्या हो चोटी ममी, अपनी बेटी के गले में देखो, और ममी, तुम अपने बेटी के गले में देखो, मैं क्या कह रही थी, hello, don't talk, you see, क्या दसर जार्ची सोने कीजीन है, पहना दीजीए, अरे बाई, किसके घर में जगड़े नहीं होते, लेकिन function में तो सबको आना चाहिए ना ये क्या है जब आप आते हैं तो वो नहीं आते और वो आते हैं तो आप नहीं आते रिष्टा टूड जाये तो फिर जुड नहीं पाता है देखे आप चिंता मत कीजिए दोनों भाईयों को मिलानी की जिम्मेदारी मेरी होगी क्या हमानी अभी पता चल्लकी मामा ने हम सब को चैन पियों पेनाए जैन के एह सरी जरूरी है यह कर्च नहीं आ यह तो बचत है सिर्फ दॉलत कमा कर रखनास नहीं होती है रिश्तों को सम्हालना भी नहीं अगर हम नहीं देते तो हमें नीद भी तो नहीं आती ऐसे ही रहना बदल मत जाना जी पिताजी सब लोग क्या रहे है कि तुमारी शादी पुनम से होगी ये सच है क्या नहीं मतलब मैं सोच रही थी कि अगर तुम अपनी मूँह से कह देती तो मुझी यकीन ही अरे तुम भी ना किसी की बातों पर ध्यान अंधे जाओ जा करो जाओ देखो जितना हु महीं बात करो जाओ दूसरे के कहने पर शादी कभी मत करना मामा भई आज का खाना तो बहुत ही स्वादिष्ट था अब बेटे की कमाई से घर पर बैठ कर खाने का आनन धी कुछ और है सुन बेटे, खेती बारी तो तुने समाल ली, बहुत अच्छा कर रहा है तू अब सोच रहा हूँ कि घर की जिम्मेदारी भी तुझे सौंद दू अरे चुप रही है पापा अरे पचास साल से तो मैं समाल रहा हूँ न मुझे लगता है कि तू मुझसे बेटर समाल सकता है कितना अच्छा हो कि हमारे पूरे परिवार का एक गुरुफ फोटो घर की दिवाल पर लगे और ये मेरी दिली ख्वाहिश है और तब मेरे मरने के बाद लोग कहेंगे कि रण सिंगम शेर की तरह है क्या नाला जी आप ये क्या कह रहे हैं आप गल्फ लगाता है मैं इससे भी कठिन जिम्मेदारी तुछे दे रहा हूँ देख तेरी दोनों मा की यांखों से और तेरी पांचों वहनों की यांखों से घॉलाब रुको रुको अरे रुक जाओ देखा नहीं रोकी गाड़ी बुड़ी देखकर भी नहीं रोकते हैं बेशारम कहीं कि यह वा दादे एक घंगे से इस बोरी को लेकर खड़ी हुई से बाजार ले चलूंगी तब दो पैसे कमा पाऊंगी तुम मुझे छोड़ोगे बाजार मे गाड़ी वाले तो गाड़ी ही रोकते तुम तो जवान हो छोड़ो मुझे अरे सुन मांपा दादी को गाड़ी में बिठाओ क्या बाजा रुषक का पीशा गरो है चला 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 मांभा और जोलसे है और जोल से है जोड़ से जोड़ से रुग जाओ रुग जाओ रुग जाओ रुग जाओ यो दोस्ट अरे में दुलाए तो भूम पे गुम रहा है काला पड़ जाएगा आँ भाई सही का आपने शादी में रिष्टेदारों को क्या देने वाले हो बिस्किट दूगा भाई लोटा बर के कॉफी दे देना बिस्किट खाते हुए जाएंगे वापस एक एक पौधा दे देना कल वो पेड़ तुम्हें च्छाओ और नाम भी देगा यह गाड़ी बीच में चला रहे थे हमने हौन बजा था क्या अगर गाड़ी नियटा ही तो पुलिस को बलाउंगा और म हमारे काम को डिस्टप किया तो गुस्सा नहीं आएगा हमको क्यों बोरिया लिए बगर जा रहे थे अगर तीन बोरिया चड़ाओंगा तो आठ लोग कम चड़ेंगे फिर मेरे कलेक्शन का क्या होगा ओनर मुझपे चिल लाता है तुम्हारे ओनर को आज नहीं खाना है क्य देखो उसकी जरूत नहीं है सिर्फ एक दिन किसान के साथ रहे कर देखो तब पता चलेगा कि किसान कितना तकलीफ उड़ाता है पता होता तो दादी को रोड़ पर छोड़ कर नहीं जाते आज के बाद इस बस में सिट नहीं होनी चाहिए हाँ एस पैनर निकाल रेड़ी मा पार्टी के उतरने तक मामा कवन है पार्टी है लगे रहो लगे रहो मामा अधर अपनी AC काड़ी खड़ी है आजाओ आजाओ चलो भाया पांच रुपए दिये है मैंने एक रुपए वापस कीजिये छुटए नहीं है बेटा अगर होते भी न तो भी नहीं दिता टैकेट टैकेट किदर जाना था किदर जाना है पता नहीं है यह किदर जा रही है किदर जा रही है जो भी इसे शादी करेगा ना दिवार पे अपना सर तोड़ेगा लड़की के बारे में गलत नहीं बोलना चाहिए और हाँ लगता है मैंने इसको कहीं पर तो देखा है हर खुबसूरत लड़की को देखकर लड़के बोलते हैं किसको कहीं देखा है मामा साब यह हमारे कॉलेज के एगरी कल्चर डिपार्टमेंट के हैड है खुशी हुई आप समयते हैं आपके बेटी के बहुत सारे आर्टिकल्स आरे अगर वो कॉलेज में आकर स्पीच देगा तो स्टुएंट्स को मोटिवेशन मिलेगा अरे ने ने मुझे यह स्पीच हो गया देना नहीं आता अरे उसमें कौन सी बड़ी बात है खेती के बारे में तो बोलना है वैसे यह फंक्शन कब है मार्च 27 को सर मार्च 27 को मुझे बहुत काम है ना 27 28 29 को हम फसल बोने वाले हैं ना तीस एक को केले के पॉध्य लगाएंगे तीस तारी को फ्री है थीक है वही रख लेंगे हम लोग कोई दिक्कत नहीं हम रख लेंगे ठीक है अरे यार यह तो वही बस वाली है ना संगीत बहुत ही अच्छा है ना सिर्फ संगीत ही दिख रहा है क्या मामा समस्थ दर्शकों का बहुत बहुत धन्यवाद बड़ी नानी यहां तो यह अब देखिए हमारे चीफ गेस्ट मेरा पोथा आ गया क्या कि अधिकरना मेरी कोई इच्छा नहीं है खौईश है अब हम गुणा सिंधमजी से अन्रोद करते हैं कि वो मंच पर आएं और दो शब्द कहें आई आई मामा मेरे बारे में भी दो बातें वेल्कम से नहीं बात नमस्कार आप सबने खाना खाया गया मिट्टी पकड़ने वाला हाथ है पहली बार माइक पकड़ा है तो समझ में नहीं आ रहा है कि शुरुआत कहां से करूँ आपका संगीत बहुत ही अच्छा था अच्छा वैसे बड़े बुजर्गों ने कहा है कि धान का एक बीच और एक अच्छा शब्द दोनों भी एक समान होते हैं जैसे कि अगर हमें एक अच्छा बीच अच्छी जमीन में बोते हैं तो वो सौ गुना ज्यादा फसल देता है जब इन्होंने मुझे यहाँ पर बुलाया तो मैंने तुरंट हाग गया दिया ज्यादा क्रिशी हमारे भारत की रीड की हड़ी है ऐसा बोल बोल कर लोगों ने उसे अपनी पीछे छुपा लिया है और हम इससे अंजान जी रहे हैं कुछ लोग इस बात को समझ कर आईटी का काम छोड़ कर खेती करने आते हैं तो उन लोगों को आम जंता पागल के नाम से बुलात करते हैं विदेश में पढ़े लिखे लोग भी खेती करते हैं लेकिन स्रिफ भारत ही ऐसा है यहां किसी को खेती नहीं करनी है जो अनपढ़ है वही खेती का काम करेंगे और कोई नहीं करेगा मैं सिर्फ किसान और कृषी की तारीफ करने के लिए नहीं आया हूँ लेकिन मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ ये मितेन निकाल रहा हूँ, इतेन निकाल रहा हूँ, पितेन निकाल रहा हूँ किसान और कृषी को मिटाने के लिए एक टीम बनाई जा रही है अमीर लोगों का डायेट और गरीब लोगों की भूख दोनों अलग-अलग हैं जब आप ये समझोगे उस दिन पता चलेगा कि किसानों को राशन के दुकान का चाबल खिलाना ये कितना बड़ा राश्ट्री अपराध होता है अरे मामा देश द्रोई बोलके कहीं अंदर ना करने आपको आप ड़र क्यों रहे हैं मैं हो ना अरे आप चुप रही है माना चाहिए अरे इतने बेशरम लोग जब जिन्दा हैं तो हम क्यों मरें इस दुनिया को बनाने वाला सिर्फ भगवान नहीं है अना जुब जाने वाला भी भगवान है अरे हम किसान है ये बात गर्व से कॉलर क्या बात है देखो बच्चो आप इंजिनियर बनिये डॉक्टर ब वाले हैं ये बात बहुत जरूरी है और यही हमारे घर की और देश की जरूरत है मैंने ये सब तालियों के लिए नहीं बुला है कोई किसी के सामने हाथ ना पहला इसलिए बोल रहा हूं भविश्य में किसान बनने वालों के लिए मेरे धेर सारी शुपकामनाय है और मुझे इस पीस सुनकर मन कर रहना है कि पूरा का पूरा खजाना लुटा दूँ आपके उपर अब सुने की मुद्राएं नहीं चाहिए वह पचास पैसे वाली किस बस में जाती है वह पता करके बता दे पादा कर लेंगे मामा यह लीजे नाना जी आपके लिए गर्मा गरम सूप अर या एक दिन की चुटी चाहिए थी मुझे या बात है सर इतना परिशान क्यों लग रहे हो नहीं बेटा मेरा पुता दस दिन से लापता है मुझे लगा लौट कर आ जाएगा लेकिन बैलों का रिस देखकर वो लौट कर आया ही नहीं वो एक लड़की से प्यार करता था कु साथ रुपया पचास पेसा है जाना टकलू किए आज की तो लौट कोस बंद्ध हो गया तो पचास पेसा भी अ बनाबर लो जब हो चाहिए अर्त वींवस्था बहुत जडूरी है आप सूब हो प्यानि मेरा ज़़ित शब्रảiस कितनी अच्छी पीष्टी आपने बहुत बढ़िया आप दोनों बहुत अच्छी बाते कर रहे हैं कि जब सब लोग मजाग उड़ा रहे थे तब आप ताली बजा रही थी बहुत-बहुत शुक्रिया अच्छा सुनिये मैंने आपको कहीं तो देखा है कॉलेज में देखा था नहीं नहीं उससे भी पहले बस में नहीं नहीं उससे भी पहले किससे पहले खुशी में भी और गम में भी जॉली सोडा इस पोस्टर को देखकर मैं चाओं गया था और सोच रहा था कि यह लड़की मुंबई में रहती होगी है यह भी सूरत लोग सिर्फ मुंबई में ही रहते हैं क्यां क्यों वसंद कंपनी की उनर ने तुल्री के आंटि यह अच्टिंग नहीं कि यह अंच्छन वह पाशन तीबी देखने वह जानते हैं कितनी तकलिफ होती है मिक्सिंग के लिए सही नहीं है सारे लोग वॉमिट करके शिकायत करते हैं हलो वो क्या ने कि उसमें थोड़ा पानी मिला करें मामा क्या कर रहे हो कंप्लेन असा था इसलिए होने बता दिया बाई हर गली में अपना मंडल होना चाहिए है सुनो घर में इतनी सारी कारे खड़ी है यह सब छोड़के लोकल बाश शेरिंग ओटो में सफर करना अच्छी बात है क्या बहुत अच्छा है मामा यह सब पापा का कमाया हुआ है जिस दिन मैं इतने पैसे कमालूंगी न उस दि इसे भी अपनी रड़की है तुझे छोड़के कहां जाएगे चिंता मत कर क्या माम मुझे पहले याद दिला देती तो मैं कल केले का पूरा गुच्छा लेकर आता नहीं वाली थी लेकिन किसी काम की वज़े से भूल गया है यह सब क्या है गुड़ा तुम्हारे घर में रह पूरी करना पागल महां से मिलिया ना चलो पर अब इसना शर्मानी की जरूद मिली है यह देखो अगा कौन है यह लड़की अपनी विरादरी की है गोड़ा सिंगम की बेहन की बेटी है लगा दूसरी विरादरी का है अब यह देखो ना पब्लिक प्लेस में कोई ऐसे दान दिखाता है क्या ए तो किस गाउं का है कौन है क्यों आप कौन है यह क्या करें आप पूछ के देख पता चल जाएगा तेरे बाप का नंबर दे क्यों अरद है मेरा फोन बोल बेटी मैं कोड़ी आरसु बोल रहा हूं एक जरूरी बात बत तुमारी लड़की जो है ना बस्टोप पे प्यार कर रही है यह मेरा फ्रेंड है थोड़ा समाल के रखो हमारे खांदान के लड़किया ऐसा नहीं करती है मेरी बेटी कहां जाती क्या करती यह देखने के लिए गुण सिंगम है ना फोन रख आज के बाद तुम दोनों के ए तुम सो बार उठक-बैठक करनेगा तुम हमारी व्रादी के लड़कियों का छेड़ता है यह कर रहा है अगर तीन दिन भी लगे तो भी लगाना है चलोट अ चलोट गुणा वो मेरा फ्रेंड है गुणा ऐसे ही खाड़े ओकर बात कर रहे थे और मेरा फोन भी चिल लिया म जए खाड़े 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 वो वार बुड्ड़ और ऑनावे झाल बहुत अच्छे इस अभी इस अभी अगर किसी की मंगेतर को छेड़ोगे तो तुम्हें छोड़ेगा क्या फोन करके बुला अपने भीरादरी के हीरो लोगों को सही कहा क्यों बै एक लड़का और लड़की हंसकर बात करें तो इसका मतलब सिर्फ प्यार होता है क्या आपने अपने अरिया में अपना भाभ बढ़ने लगा है यह बात याद रखना अगर उसे किसी ने पिगाड़ने की कोशिश की तो एक बात याद रखना ये कोडियार्सू उस पे भारी पड़ेगा, चल जा रहे, मामा, सोडा बोटल के बारे में फूर डिटेल पता चल गया, नाम है कनका, आहा, क्या शुद्ध नाम है, तो मेरी मा शियुगामी ने मेरा नाम चाइनीज में रखा है क्या, एक लोती ओलाद है, बहुत पैसे हैं, कार मे चल सकती है वो, इतना धन्दोने के बाद भी वो बस में चलती है, क्योंकि उसे साधगी से रहना पसंद है, इसलिए मैंने उसको पसंद किया है, मामा, हस क्यो रहे हो, नहीं यार, उस लड़की की साधगी उसके चेहरे पर दिखाई दे रही थी, मैंने तो उसको डूड लि पूरा बकरा ही निकल गया, पापा, आपने कभी प्यार किया है क्या, यह सवाल किस से कर रहा है, पता है, यह यहीं पर हैं क्या, पापा, आपको उतरने की ज़रूद नहीं है, रोड पर खड़े रोगे, अच्छा नहीं लगेगा, इस से पहले रख पर बिठा कर लाते थे, पापा, उस लड़की को दिखिए ना, पंदेर रुपे के दो दीजिए, बाकी सब तो सस्ते बेच रहे हैं, आप इतने महेंगा दे रहे हैं, उपर से काम दे रहे हैं, इससे प्यार करता है क्या, यहीं ज़रूरी बात करनी है कहकर मुझे यहां लाया है, रे नहीं पापा, आप से पूछ कर प्यार करूँगा इसे, आपको यहां लेके आया हूँ, मुझे गर्व से देख रहे हैं या हीन नजर से देख रहे हैं पापा, इससे प्यार करेगा या शादी करेगा, क्योंकि आज कल के लड़के जिससे प्यार करते हैं उससे शादी नहीं करते, और जिस सारी बाते सोच कर भी मुझे बहुत डर लगता है ठीक है बेटा तेरी खुशी मेरी खुशी है लेकिन कल जब ये बात घर में सब के सामने खुलेगी तो सिर्फ तेरी बहने ही नहीं तेरी मा भी पूरे घर को सर पर उढ़ा लेगी उस वक्त ये मत कहना कि मैंने पापा से पू बेटे कभी भी परिवार नहीं भी खरने पाए ठीक है पापा क्या जॉमी कैसा है तू कोडियारसू जरा पूलिस टेशन आ सकते हो अरे आज शादी है सुब महरत निकला है मंगल सुते देना मेरा काम है बात क्या है उदेश शंकर नाम के लड़के को जो तुम लोगों ने बहुत पीटा था ना किस ने दिया है गुणा सिंगहम ने सर आप आओगे तो दस मिनिट में काम खतम हो जाएगा कल नाइट राउन पर काम गया था वौकी टॉकी कैसे कुम हो गया साहब इंस्पेक्टर गुणा सिंगहम जो बोल रहा है वह सब जूट है फोसके और मेरे बीच में दुश्मनी है जूट है तो फिर वहाँ से भाग के क्यों चले गए जब मैंने किया ही नहीं तो डरू क्यों इसलिए आया हूँ हाँ सुनो सौमी जी सर साहब को अक्केले में ले जाके समझा दो हला दुलहन आ गई है भाई आ जाएंगे न अडले दस मिट में भाई वहाँ पे होंगे कोडियार्सू गुणा सिंग हमने आपके आदमी को उठा लिया है पिछले मैंने बैल की रेज जब चल रही थी तब मास्टर जी का बेटा जिस लड़की से प्यार करता था उससे बात कर रहा था एक कौन है रे तू देखो भाई हाथ मत लगाओ देखो भाई जात पात तुम अपने पास ही रखो मैं उस लड़की से प्यार करता हूँ उसी से शादी करूँगा सर पर चोट लगनी की वज़े से वो विचारा मर गया यह आपने क्या कर दिया पही यह राजनिती करने और राजनिता बनने के लिए त्याग करना चाहिए कोड़ियार उसका बैग्राउन में उस दिखिये सर इसमें करनित मास्टर जी का बहुत नुक्सान हुआ है मैं वहाँ शादी में था और तुमने मुझे यहां बुला के फ़सा दिया अरे अभी जा सकते हो सच में? हाँ, कितना हो सकता है? 10 लाख 20 लाख 25 लाख बात करके देखते हैं जा के बोल अरे अरे मामला भी कर जाएगा, आप खुदी जा के बात कीजिए अरे अरे तो नहीं हुए ना मतलब आपने उसको मारा याप कुभूल कर रहे हैं हम अच्छा सुनो स्वामी होने वाले मंत्र को अंदर लेकर जाओ कल कोट मेंने प्रोडूश करना है यह उठ उठ ना आज तक सुवामी तुम्हारी तंखों के लिए काम कर रहा था आज पहली बार सुवामी ने सरकरी तंखों के लिए काम किया है मैंने तुझे सिख्षा दी और तूने मेरे ही पोते को मार डाला नरक में सड़ेगा तू पुलिस मुझाबार। पुलिस मुझाबार। Eastern गरूं शादी के बीश मैं भाई को आरेस्ट कर दिया पूलिस ना मेरी बीवी के भाई हो इसलिए तुम लोगोंको अपने घर में लखा यह मैने गलती की यह सब सुनकर मेरे रॉंग टे खड़े हो रहे हैं इस मामली के वज़े से अगर मेरे कंपनी में कोई प्राइबलोम आई ना तो फिर अरे नहीं ऐसा कुछ नहीं होगा जी जाग जाओ मामा मामी आ रही है अरे मामा कहा जा रहे हो मामा मंदिर में अरे आज हमने नहाया नहीं है अरे मामा अरे सुन कहां चल लगया अरे कहां चल लगया यार अंदर चाय पी नहीं गया था मामा मामी को पठाने के लिए इस पर फिले पानी में डखेल कर मुझे मारना चाहते हैं वेड़ा बेट कर आराम से ना लोगा कला के सो के ना लोगा अपना ही है इधर हम लोग फैंसी कॉम्पटीशन में आये हैं क्या है भगवान वेंके ट्रामा पांडुरंगा गोविंदा गोविंदा ये कार्दी के नहीं है हां सौरी कार्दी के क्या मामा आपको पंचामरित लड़ू का फर्क नहीं पता है क्या आप सिर्फ खास दिनों में ही मंदिर आती है या हर रोज आती है रोज आती हूं मुझे रोज ना पड़ेगा क्या माई लॉड मेरे मुवकिल पर आरोप लगाया गया है लेकिन इन्होंने समाज की बहुत सेवा की है इन्होंने समाज के लिए सेवा किया है या अपने समाज के लिए किया है पड़े पैमाने पर व्यापार करते हैं ये पासपोर्ट को हम कोर्ट में सरेंडर कर देते हैं आप से विंती है कि इनकी जमानत मनजूर कर दीजिए जात्र का खून किया इनोंने इनके गाउं में जाने से दंगा फसाद हो सकता है इसलिए इने 200 किलूमीटर द कहां पर ठहरेंगे होटल में रूम बुक करके जानता था वो लोग सुबह साइन करने के बाद मजे से मटन पका कर दारू के साथ खाना खाकर टीवी देखेंगे फिर शाम को नीन लेने के बाद नहां धोकर साइन करने पहुंच जाएंगे और उसके कुछ देर बाद का पेड़ पता है पता है वो क्या करता है ये भी पता है जमीन के पानी को खीच लेता है वो पेड़ तालाब को चारों तरफ से घेरे हुए तुम्हें काम करना है तुम्हें हर दिन साइन करने के बाद सीधे उस तालाब पर पहुंचना है और दस डालियां काट कर तालाब क उस पार उन्हें पहुंचाना है ऐसा करोगे क्या करूंगा साहब आए यह सर आए क्या भाई इतनी जल्दी दर्वासा बंद किये भी ना बैठे हो बंद मत कर जेल में भी ऐसा ही खुला रहेगा इसी तरह रहने दे बातरूम में पानी मट डाल पिशाप की बदबू से मुझे उल्टी होनी चाहिए पूरे दिमाग को उखाड़ कर फेकने जैसा महसूस होना चाहिए मेरे खुद के गाउं में कदम रखने से रोग दिया ना मैं किसी भी आयोजन में शामील नहों सकूँ ऐसा कर दिया उसने भाई उपर बैठी ना जेल में चाह नहीं देते हैं रे बेवकूफ जमीन पे बैठना है और जमीन पे ही सोना है मेरे खाने के लिए अल्मूनियम की थाली लेकिया ऐसे ही जेल में देते हैं जेल से बाहर आ गए हो जेल की बात मत करो बाई जाउंगा मैं वापस जाउंगा उस गुड़ा सिंगम को मार के जेल जाउंगा तब तक ऐसे ही रहूँगा बत्तियां बुझ्छतों मुझे नींद नहीं आती है बहुत घना जंगल है तू अपना मुझे बंद रख यह बगवाने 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 क्या है कुछ नहीं तू मुझसे प्यार कर रहे हो या फॉलू कर रहे हो प्रीज प्यार ही करता हूँ फॉलू कर रहे हो कसम से बूल रहा हूँ हाँ अगर हिम्मत है तो मेरी आखों में देखकर अपनी राइट हैंड को लेफ्ट हार्ट पर रखकर मैं तुम से प्यार करता हूँ ऐसा कहकर दिखाऊ घलत नहीं है घलत नहीं है सिर्फ इस उम्रों में ही नहीं बूड़ी होने के बाद भी प्यार करूँगा यही मेरी इच्छा है आप मुझसे शादी करेंगी मैं बहुत खुछ रखूँगा जगडा करूँगा इतने दिन शादी क्यों नहीं कि ऐसा फील करूँगा और तुम भी शादी के बाद मेरे साथ बहुत खुछ रहोगी कसम से कहता हूँ यही अपना घर है मैं जाओ कि अरे कोई देख लेगा आजाओ वह वहाँ पर जो दिख रहा है ना वही अपना खेद है कुपसूरत है वहाँ तक मुझे कुट्टे की तरह इधर उधर भगा कर उस पेड को कटवा रहा है और उधर वह मेरी बहन की बेटी से लव कर रहा है आज तक जो भूला नहीं सकते वैसा हाथसा और ना भूलने वाली भैयानक मौत अपने राज्य में कहां हुई है ये बताओ बहुत है भाई नागर कोईल में बहुत बड़े गुंडे हैं ब्यासर वाड़ी के मेले में दो टिमों की भी जहड़ा हो गया भाई इन सबसे भी बड़ा बहुत बड़ा पूरा शहर इसके बारे में बात करें ऐसी मौत गुड़ा सिंगम की होनी चाहिए हलो बोलो ना हमेशा हसते रहते हो ऐसे लगता है फोटो केचवाने के लिए खड़े हो तो क्यों पसंद नहीं है क्या हम इसके लिए भी हस होगे और क्या इसलिए मैं तुम्हें पसंद करती हूं ठीक है करता दो क्या हुरां थारे उड़ेपह दिख इस कि अरो इस भी हते हैं क्यों होगे ख़र जल दिख लेगा हुल रगा है कि अरे बाब बाबेर । को पापा पापर यहां मुझे कुछ नहीं हुआ है पापा सुना मोच इस पैर में है उस पर में तो चुह है हुआ सुनो भागवान साले साभ को कुछ नहीं हुआ है कभी मेरा तो इतना खयाल रखा नहीं है क्या सफारी काड़ी को बीच रोड़ पर खड़ी करका साइड में करो ना हाँ कर देता हुआ अरे देसी मूर्गी का सूप बनाए है थोड़ा सा पी ओगे अरे हाथी का पैर नहीं मिला क्या नहीं चाहिए अरे बाप रहे चोट मुझे लगी है तेल का मसाज उसे हो रहा है इस दर्द से जादा वो देखकर दर्द हो रहा है जो वहाँ पर चल रहा है मैंने पाया सूप ब हम कि अब दू क्यों रोगा है आ कि कुछ भी नहीं हुआ है दो बार गुणां से निकाले के कोशिश की है ठीक है ठीक है आँ तो बहुत बड़ी सेना है आपके जबानी काफी है होनको रोकनी के लिए ठीक से पीरा बढ़ी पापा करो पती को विगाडने वाली यहीं लोग हैं नाना आप नशा नहीं करते क्या हर किसी को कोई ना-शा होता है मुझे तो अपने परिवार का नशा है तब ठीक है कोणा कुई इसकी आदित नहीं है रही है टीक है अब चलो सब लोग बार बैठकर खाना रहे लिए आपके लिए बनाओ क्या अब आती हूं तो मैं भी आती हूं इसको फीज भर नी है भूलना मत वो वह सब पढ़ने वालों के लिए भरते हैं तुमारे देसे फेस्बुक अपडेट करने वालों के लिए नहीं मैं भी फूट में होंगी सब लोग यहां देखो स्वामी सभी जरा रुच जाए स्वामी यह मारी माता काली माता जरूरी कहले ना बात कर गया तो बेटा सरा वहां पर जाए ना इसलिए ऑफिसर बुला रहे होंगे हेलो बुलो कहां हो और तुम कैसे हो अब ठीक हो बस मामूली सी मोच है मैं तुम्हें अभी देखना चाहती हूँ आओगे क्या अरे बाप रहे यह नहीं हो सकता दीदी जीजा जी सब लोग देखने आए हैं भाई को कुछ हुआ तो सब लोग देखने के लिए आ गए हमारे ब बता दो कि तुम साइशा नाम की लड़की से प्यार करते हो अगर बता दिया तो मान चाओंगे अरे बापरे ऐसा सोचने से भी डर लगता है तुम्हें बोलना ही होगा क्यों मेरे छोटे मामा ने पापा को सब कुछ बता दिया है क्या कह रही हो फिर पापा ने मुझ से कु पुछा तो नहीं हम खोदी सामने से बता देंगे यहीं उनकी इज़्जत होगी एक किसान को अपनी बेटी देने के लिए आप इतना सोच रहे हो बढ़े लिखे और पैसे वाले होते हैं उनको देखकर जलने का जमाना चला गया है सर अब तो जल्दी ही किसानों को देखकर जलने का समय आने वाला है पढ़ाई करके फॉरण जाकर एक लाग रुपे कमाने वाले लड़के से अच्छा तो अपने गाउं में किसान का काम करके दस जार महिना कमाने वाले को मुझे इज़्जत देना आता है देखो समस्य अभी कृशी की नहीं है वैसे तुमने अपने पापा को सब बता तो दिया है ना पापा को लड़की दिखाने के बाद ही मैंने प्यार करना शुरू किया ये तिल्ले नाइकम की बेटी उन्हें पता है ये क्या निया चक्कर है देखो मुझे कोई अतराज नहीं है मुझे पता है कि तुम्हारा परिवार बहुत बढ़ा है तुम अपने परिवार से बात करो उन्हें कोई अतराज नहों तो रिष्टे के बात कर लेना अभी उठा लो अब आपको नोड़ना है हम लोग पी लेते हैं ठीक है मैं आता हूँ चलता हूँ बेटे वापस आओगे अपने बाप की जैसे ही करोगे मैं समझा नहीं अगर मेरे घर पे लक्ष्मी आई तो फिर मैं यहाँ जरूर आऊंगा वो मेरी बेहन थी बोल कर गए थे लेकिन वापस नहीं आये बेटी पैदा होगी तो आएंगे बोला था ना अभी तो लड़का पैदा करके फेजा है ना आऊंगा पक्का आऊंगा ससुर जी क्यों बेह मारना यह फैसला कर लिया है उस तरफ से जाओगे तो गाउं 10 किलोमेटर दूर है इस तरफ से जाओगे तो गाउं 7 किलोमेटर दूर है इस तरह बीच जंगल में आकर मार खाओगे तो कौन बचाएगा तुम्हें डरना मत हम लोग तुझे आज मारने वाले इधर जंगली जानवर बहुत है वो तुझे खा लेंगे इसलिए हमने इस जगे को सेलेक्ट किया है अगर मैंने मारा तो यह सारे जंगली मर नहीं जाएंगे बेचारे क्या कर सकते हैं रुख जा एक तरकीब बताता हूं तुझे अरे मामा अगर मैं इनके हाथ लगया तो यह मेरे साथ बहुत इंजॉय करेंगे लुए तु क्यों इतना डर रहे है तो बहुत ही भॉदुर है ना क्या अगाड़ू क्यारे खुआँ जाता हो मैं तो नहें और फोन प,' पे रो उसकी चीक सुनते यह आपको जमानत मिल जाएगी तुम लोग सीरिफ उसका हाथ पैर तोड़ना भाकी मैं आके खुद करूग ठीक है भाई हलो डिया हॉस्पिटल है क्या यहां गुड़ गुड़ जंगल में बहुत बड़ा एक्सिनेंट हो गया है हाँ काफी बड़ा एक्सिनेंट हो गया है सर यहां पर कुछ 15 लोग मार खाकर जखमी पड़े हुए हैं सर हाँ सरा जल्दी आ जाइए न सर सर उसमें से एक पीला शट पेना हुआ है हां उसके कान से बहुत खून आ रहा है सर सर उसमें से जो काला शट पेना हुआ है न उसका हाठ तूट कर लेफ्ट हाथ वो बहुत तडब रहा है सर सर एक एम्बिलेंस काफी नहीं होगी क्योंकि सारे लोग जंगली भैस की तरह लगते हैं यहाँ पर हैं अगर तीन अब्विलेंस भेजेंगे ना तो सबको उठा कर ले जाने में आसानी होगी आरे हो ना आजाओ यह सब क्यों मामा जब ठीक करना है तो ठीक से करना है अब ही मैं मारूँगा और तू भी मारेंगा ओक ॥े डिशाप डिश्याप कर्म कर देल 시간이 आफ जोहly तुप्तुपोपोटिए, दिएक्षा रहा जागे उसके तुप्रेव कर दो? देख्चित रहा जागे उसके तुप्रेव करतो! कि जहला पुज़ को था, ते… इंपर कों पिंब यह कोंव राल हूवा करा था, तेफू है मामा, ऐसा मारो कि उसके दोनो कान के पड़े फड़ जा, मामा सही, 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 छोड़ना ने, छोड़ना ने है, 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 क्या हुआ, तू लाइन पे गया, आर ओपी कहा है, जमानत मिले या नहीं मिले, जमानत ना मिले ऐसी दुआ कर, जमानत मिल जाए दुआ करूंगा, अगर मिल गई ना, मर्द है तो सामने या, भाग गए ना, इस शादी को रोकने के बारे में सोचा ना, तो उन सब का हाश्र यही होगा, अपने परिवार का कोई हुआ तो, चाहे कोई भी हो, घर में दो-दो लड़किया है, फिर भी तुम बाहर की लड़कि से शादी करेगा, देखा ना बेटा, घर में समस्या हो गई ना, पापा, मैं इसमें क्या कर सकता हूँ, देख बेटा, मैं उन लोगों के सामने गिड़गड़ा नहीं सकता, अगर किसी ने भी मन किया ना, तो हम जित से कहें कि उससे शादी करनी होगी, उसके लिए तुराजी है ना? सब को मनाना मेरी जिम्मेदारी है पापा, आप अक्सर कहते हैं कि सब के साथ आपको एक फोटो निकलना है, ये जरूर होगा पापा क्या मामा, बिजली अंदर भी कड़क रही है, बाहर भी कड़क रही है, आपने तो ऐसे बोल दिया मामा कि जैसे मामूली स्कूल के बच्चों को बुला करके ग्रूप में फोटो निकलवाना है, लड़कियों को बुला करके उससे रजिस्टर्ड मेरेश कर लें, उसके होगा ना, तो सब कुछ ठीक हो जाएगा, इसमें कम से कम तीन साल लगेगा, एक लोटार बेट सीट ले करके हर घर में जाके पंचात करेंगे ना, तब यह समस्या का समधान होगा, तो ऐसे डरा क्यों रहा है बे, डरा नहीं रहा हूं मामा, इट्स प्राक्टिकल, आपके म एक दम चंबल के डाकू, एक्शन किंग, जोड़ मुझे, जोड़ दे, क्या है, और तीसरी, समयुकता, आसूओं की नीद, आसू ही उसके हथियार है, वो उसके जरिये सब कुछ हासिल कर लेती है, तुम्हारे अंदेस दरा सी भी शर्म इमान दया कुछ है या नहीं, पता नहीं क्यों तुमसे शादी कर ली, मैं रानी की तरह रहूं, इसलिए मेरे पिताजी ने मेरा नाम समयुकता रानी रखा था, चौथे नम्मर की है, जासी की रानी है, नए, वो धिमान है, इन सब की एडमिन है वो, किसी चीज को सब लोग अच्छा कहेंगे, तो ये अकिला अच्छा नहीं कहती, और सब लोग जिस चीज को बुरा कहेंगे, उसको ये अकिली अच्छा कहती है, मैं जो कहूंगी, तुम लोग मानोग या नहीं, हाँ, मानेंगे ना, मानोगी ना, तो चलो सब निकलते हैं, हाँ, चलो, पांचवी, पदमावती, बहुत प्यार करती है वो सिर्फ अपनी बच्ची के लिए जी रही है, अगर उस बच्ची को कुछ हो गया ना, तो वो क्या करेगी पता नहीं, अगर ये लोग ऐसे हैं, तो जी जा लोग, फो, इनकी अलाबा कनका का मामा भी ना, क्योंकि सरकारी वकील इस मामले में सफाई नहीं पेश कर पाए, इसी लिए ये अदालत तुम्हें जमानत देने का फैसला सुनाती है, इन सबसे अगर हम डर जाएंगे तो आम इंसान बन जाएंगे यार, चल देख लेंगे, अरे ये क्या उसी का फोन है यार, हाँ, हलो, क्या है ये सब लड़की भी पसंद कर ली, चादी भी कर रहे हो, उ और ये तो 4G, 5G से भी तेज निकले, कुल मिलाकर, एक तरफ रामयान और एक तरफ महाभारत को संभालना होगा, अभी तो शुरुवात हैं, मामा, आर्डर के हिसाब से पहले मेरे घर गाड़ी लेकर चलो, वहाँ से शुरू करते हैं, कोड़ी आर्षू, जिंदाबार, हमारा मसीहा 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 कोड़ी आर्षू, आर्थी, अरे वो अपने बोल रहे हैं वो मेरे मामा है उनको हख है मुझे डाटने का जा तुम लोग अपनी शकल दिखाने की जुरत नहीं है इसे बोल दे यहां से चला जाए अब कि अब कि अब कि अब पूछा तो चिलाने लगी कौन सी द्यूंगा तो चांट से अगर तेरी मां होती तो तुछे फोन करती कॉन होसकती है, दूसरी दीदी या तीसरी दीदी दोनों मेंश एक पकड़ू कि का दूसरी होगी काला Cisco Bukato, लिजह सब से मार खाने मादा वही मौसा है, सब देन को पीरते है कॉन मार रहा है ये मेरे मौसा को देखते है आया पर आप मारो ठीक है ठीक है या मोसा एक माुशा हमेशा करनेदेख सब्सक्राइभ ना अगर जगरा हो ता तो तुछे फोन करके क्यों बलाती मैं काफी नेहीं हुआ या पर कुछ रिष्टवरा के बीजन को लेकर जगरा हो रहा है तो तेरी जीजाजी सुल्चान की मॉमा मार काने वाला मेरा बाप मै इस खाना तो खाकर जा अरे उधर मेरा बाप मार खा रहा है तुझे खाने की पड़ी है मोटी कहीं के आ कि तुझे बताता हूँ जल्दी चलो मामा क्या कर रहे हैं गाड़ी जल्दी खुबाओ बैटने दो चल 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 अब हाद लगा के दिखाई ने सोच रहा है कि दूशने वाला कोई नहीं है लोगों का बाप आ गया है कि अधिये ले अधिये अधिया नहीं है कोई भी मेरे जीजाजी पर हाथ उड़ाएगा ना तो उसके टुकड़े टुकड़े कर दूँगा क्या हुआ था खोड़े अर्शु जमानत पर बाहर आ गया ना तो ये लोग मेरा बैनर हटा कर उसका बैनर लगा रहे थे तुमने नए नमबर से फोन क्यों किया था आरे मेरे फोन में बालेंस नहीं था इन में से किसी का फोन चीन का फोन किया था चल अंतर आजा एक अच्छी खबर सुना ने आया था इतने में ये सब हो गया येर शादी के बारे में क्या वही तो अब तक उस बुद्धिमान ने बता दिया क्या मुझे लगा था कि ऐसा किसी ने नहीं बताया हमारे लिए अगर खुश खबरी है तो तेरी शादी ही हो सकती है अच्छा वैसे लड़की का नाम क्या है कनका क्या क्या का दो कन मेटा है कान करवा है कौन है वो प्यार करता हूँ उनका भी बाउत बड़ा परिवार है बहुत है प्यार करता तो अच्छी बात है पर मैं सुच रही थी कि किसी पहचान व्राली लड़की से शादी करता तो अच्छा रहता ना ए मैंने तुझ से ये सब कहा इसा किसी से भी कहना माँ था तुम्हारी शादी में सबसे आगे मैं खड़ा मिलूंगा धन्यवाद जी जा जी ठीक है इसलिए बोलो था न मामा पहले मेरे घर आने के लिए देखा न कैसे पॉजिटिव वेवस आ रहे हैं अभी तक मेरी बात खत नहीं हुई है बोलिए ना जी जी मेरी सिर्फ तीन ही कंड डबल कलर में है नेम्स में मुझे कोई बेज़ती नहीं चाहिए ठीक है जी जा जी दूसरा अभी नहीं बताओंगा वरना तुम लोग टेंशन में आ जाओगे तीसरा रेशम की धोती और साथ में कुर्ता और पांच तोला सोना किसको बेचके तू अपना मूँ बंद रख गुणा सिंगम की शादी में टी एमस आकर खड़ा रहेगा तो कैसा लगेगा सोचो अब दूसरे पर आतों मेरा सगा भाई मेरे भाई को शादी में मत बुलाना वो नहीं आना चाहिए अगर वो आएगा तो ये नहीं आएंगे ये शादी में इसलिए कर रहा हूं था कि ये कभी नहीं हो सकता ये कभी हो ही नहीं सकता ये चुपकर जाए यहां से मैंने उसको अपने कंद्धे पर उठा कर पाला था जायदात की लालच में बड़े लोगों के सामने मुझे बेज़त करके कोट लेकर चला गया कहा कोट में अंडरलाइन उसकी ऐसी नियत की वज़ तो खुशी अलग होती है जब तक मैं जिन्दा हूँ ना ये मुम्किन नहीं है शायद रिष्टेदार की जरूत ना पड़े लेकिन जब मात होती है तो इंसान की आखरी इच्छा यही होती है ना कि अर्थी को कांधा देने वाल अपना हो और जायदा तो हम मर जाएंगे त अरे तुम क्यों से खामोश बैठी हुई हो पती सिर्फ बोलता जा रहे है और तुम पहाड की तरह निगल कर बैठी हुई हो चलो जाने दो तुम लोग ऐसे ही रहोंगे मामा देवी आ गए है तुम लोग मुझे ऐसे छोड़के कहां जा रहे हों है अब तक आप MLA बनकर संसाद में बैठ चुके होते लेकिन उस गुणा सिंगम ने आपको चौराए पर बिठा दिया उसे छोड़ना मत कैसा है तो मैं ठीक हूं भाई आप नहीं आये तो मैंने शादी कैंसल कर दी मेरी शादी आपकी मौझूदगी में होगी अगले मैंने चार तारीक को शादी है आप जरूर आईएगा कार्ट फिर से प्रिंट होने को दिये हैं तुम लोग जाके खाना खालो आप लोग जाई है तरी वफदारी से मैं बहुत खुश हूं लेकिन अगले छे महने तक मैं कुछ कर नहीं सकता समानत मिल गई आगे प्रॉब्लम नहीं होगी भाई समानत तो उसकी मिलिये जो मैंने किया ही नहीं है लेकिन अब मैं किसी को खून करके जेल जाने वाला हूं भाई तु फिक्र के बारें बता लगा है आजाओ मेरे लाल मेरे काले तुम दोनों आने वाले थे ना इसलिए देखो मैंने मुर्गी बनाई है आपका ये प्यार दिदी आपके इस प्यार नहीं मुझे बांद कर रखा है बहुत अच्छे खुश्बू आ रही है क्या मेरा मूह नहीं है क्या सब्सक्राइब करें के लिए लीए अच्छ और जो बोले इतना प्यार नहीं है वैप हो लक्षमी है वैप हो लक्षमी है गलत नहीं है तुष्कपरी बताऊं यसंसे पहले मैं थोड़ा खाना या भूलना ए आप मुझे चिकन खिलाने वाली हो और तु शादी कर बच्चे कर और बच्चों को मुझे देदे मैं अपने हाथों से पालूँगी बहुत ज्यादा पैदा करके देदू आदे मैं तेरे बच्चों का सुसु चिची सब साफ करूँगी त्या खाने के टाइम पर लेट्रिंग पर शाप की बात अच्छा लड़की अच्छा तुम हो जीजा जी कैसे हो सुनने में आया है कि तुम शादी करने वाले हो कहां कर रहे हो उसी बेवकूफ की बेटी से कर रहे हो जानता था मैं तू ऐसी हरकत करेगा उसने मुझे शादी में आने से मना किया होगा सीना ठोक के बोला होगा कि उसने मुझे पाल पोस्कर बढ़ा किया है एक नंबर का फालतू आदमी है हमेशा मेरे खिलाब बोलता रहता है वो शादी करवाने के लिए पांच तोला सोना भी मांगा होगा वैसे इतना सोना देना नहीं चाहिए तीन तोला काफी है मेरी बात स जाइदात के लिए जगड़ा करने एक अच्छी बात नहीं है ए तो मुझमें गुस्सा नहीं करते रहा दो यह कहने के लिए खर पर आया ऊ מה फालता है अरे मामा आईयों लोग ऐसे हैं तो जिन माओं ने लड़कियों को चरुम दिया वो क्या करेंगी मामा पडोस का घार है कैसी हो मैं ठीक हूँ तुझे क्या करना है तुम लोग तो खुश हो ना भाई साब कहां पर है गए होंगे कहीं रोजी रोटी की तलाश में एई ऐसे दर्वाजे के पीछे बैटकर आंसु बहाएगी तो चप पल से मारूंगी अच्छा मुझे आपसे एक बात कहनी है हां सुना मैंने खुश रहो वो भी बहुत अच्छी लड़की है आप देखोगी तो आपको भी पसंद आएगी आप सब आओगे तभी तो शादी होगी ना मैं कैसे आ सकती हो ए सुन अगर तुझे जहर वगेरा पीना होना तो बुरा कहेंगे रुक जाओ चंदा दर्वाजा खोलो चंदा जब से पैदा हुई है चितना अपने बाप का नाम नहीं लिया होगा उससे ज्यादा तेरा नाम लिया है उसने तुम पढ़ी लड़की हो तुम्हें खुद बताना चाहिए कि अच्छा बुरा क्या है अच्छा कि मेरा चाहरा देखनी की दूरत नहीं यह फिस भर दी है रसीट लेलो यह तुम्हे एक्जाम फीज भरतने की ज़ूरत नहीं है इसमें बढ़ाई नहीं करूंगी से दें विखिट लेकर नहीं से बाहर दोंगी मैं जाया से जाहू हूँ जाया इसे अबी तू शुरू करे गाउं में हर कोई मर रहा है पता नहीं मुझे मौत क्यों नहीं आ रही है मैं क्यों इस घर में बहु बन कराई किस्मत ही फूटी है नहीं उठाँ का तूट जिए कौन से नंबर है कर रहा है अच्छा आप कहा हो अभी क्या बात है बोल ना शादी के बार में मुझे तुझे जब करना उस दिन कर ले ना और मैं शादी अटेंड नहीं करने वाला अब तक तारिक पकी नहीं हुई है उस दिन आप कैसे बीजी हो सकते हो तू जिस दिन भी शादी करेगा उस दिन में अपने आपको बीजी कर लूँगा ठीक अभी आप कहां पर हो तेरे घर में शादी करके जो मैंने पाप किये ना उसको दोने के लिए काशी जा रहा हूँ अच्छा पांच मिनट रुजा हो मैं बस अभी आ रहा हूँ आप ठीक मेरा पूरा परिवार बिखरा पड़ा है मैं काशी जाके क्या करूंगा अच्छा अभी कहां हो जी जाची एबी आफिस में कनेक्शन पूछा दे बिना ये लोग घसीटे जा रहें कनेक्शन दे रहे हैं मैं जैर खाके मर्जा ये कहने के लिए मैं यहां आया गवर्मेंट फोन कर रहा है वह उठा नहीं रहें गारी भी कहीं नहीं दिख रहे हैं अब मेरी जान है एक के बाद एक मुसीबत मुझ पर बरस्ते जा रही है जब मैंने फोन किया तो उठाएना और अब फोन कर रहे है मेरे कले में मंगल सुत्र पहनाना इतना असान है क्या मैं भी तुम्हारे साथ आचाओ तुम्हें मेरे साथ लाना इसलिए तुम्हें इतनी मुसीबच छेल रहा हूँ अरे मामा उनी का फोन आ रहा है अधो पॉठा बहुत स्याता तकलीफ हो रही है ना जानू अरे फोन तो उ अधिकर में तुम मेरे घर से मयत तिका लेगा या आप क्या बात कर रहे हो अगर उसे कुछ हो गया ना तो मैं किसी को छोड़ने वाला नहीं क्या हुआ ममा उसने जहर पी लिया यार अरे पाप रे ट्रीटमेंट नहीं करवाना है मुझे बस चवाब चाहिए बटा मर जाओंगी इसको देखकर लगता है किसने जहर पी है क्या अधिती जहर क्यों पी लिया अरे आप ट्रीटमेंट कीजिए ना मैं क्यों जहर पीऊंगी जिसको तुमने शौदी करने का सपना दिखाया था वो जहर पीकर अंदर पड़ी है तु पागल है क्या क्यों किया तुने ऐसा पढ़े लिखे लोग सुसाइड करने पर तुलेवे हैं यहीं सिखाया जाते हैं तुम लोगों को एक जापड़ दूंगा सर इसका ट्रीटमेंट करो वो जो बैठी है वो ट्रीटमेंट नहीं करन अभी नहीं शादी की बात करने का समय है क्या है एक काम कर इस से शादी कर ले वरना इसकी लाज को ले जाकर दफ ना दे गई यह सब क्या है यह दिन देखने के लिए हम लोग साथ पले बढ़े हैं मेरे चांदनी इतनी कमजोर है यह फैसला मैंने क्यों लिये तो मैं समझ में नहीं आया ना ठीक है उस लड़की से बात करके मैं तुम से शादी कर लेता हूं कॉंशा हूं मैं वचन देता हूं तू अभी अभी कि अभी उसे वचन दें यह बच जाएगी लुट अना अजी को हां जल्दी जल्दी लोगा ट्रीट्मेंट ले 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 लोगा जो भी बाद में देखेंगे मामा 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 रुको रुको उनको कुछ नहीं हुआ है अरे वो ठीक है मैंने जूट बोला था अरे उसकी माने जान मुझकर उसे जहर पिलाई होगी, ताकि वो तुमसे वचल ले सके, उसका क्या होगा तुम जिससे प्यार करते हो, देधी नाटक कर सकती है, लेकिन चांदी यह सब नहीं कर सकती, उसके नजरों में सवाल है कि क्या मैं उसे मारना चाहता हूँ, मैंने गलत कर दिया ना, पता नहीं क्यों मैंने उस दिन बास में उसको देखा, यह सारी मुसिबत मेरी वचे से है, मामा ऐसी बाते क्यों करते हो, कोई नहीं है मामा, कोई जो चुपके से सुन रहा है, कनका है मामा जी, चुपके से नहीं सुन रही है, मामा इस शादे के लिए कितनी त मढ़ोर जाए गिल खेल खेल रहा है। अजर नहीं है मामा पो चल जाद पूशे अपनी शखल मत तीकाच मेंडे मामा में चुछ सभू है। मुझे तलाक देदीजिये ये कैसी बाते कर रही है तु मुझे तलाक देदीजिये 60 साल के हो गये अब आपको तलाक की क्या ज़रूरत है लोग आपे हसेंगे नहीं क्या क्यों पच्छास साल की उमर में बेटे के लिए घूम रहे तब लोग नहीं हो से ये तो कैसी बाते कर रही है तेरी जबान कटके गेर जाए बस कीजी मा इस घर में बहुत जीलिया मैंने बस हो गया अब मैं चैन से जीना चाहती हूँ परिशानी को और मत बढ़ाईए मुझे तलाग दे दीजिए क्यों ऐसे बात कर रही हो मा तुम क्यो मेरी पसंद नापसंद जाने बिना ही इन से शादी करवा दी अपनी ज्छाओं का गला गोट कर इनके साथ चली आई आज तक अपनी पूरी जिन्दगी मैंने बस इन ही के हिसाब सजी है और उस भगबान ने मुझे बेटा देने के बजाए एक बेटी दी वो भी बेजबान मासूम है जब उसकी शादी हो रही थी तब मैंने सबसे कहा था कि जहां उसकी शादी हो रही है उस परिवार के लोग अच्छे नहीं है मैं बहुत गिर गिराई लेकिन अच्छा परिवार है अच्छा घर है कहे कर उसकी शादी करवा दी गई और शादी के दो साल बाद ही उस शराबी ने उसका मंगल सुत्र छीन लिया, उससे कहा कि वो दूसरी शादी नहीं करेगी। और तुम सब लोगों ने भी उसे वैसे ही छोड़ दिया। 65-70 साल के आदमी शादी के लिए लड़की ढून रहे हैं। और उस 25 साल की लड़की के बारे में हमने कभी नहीं सोचा। काम वाली को पैसे ना देने पड़े, इसलिए मेरी नातिन को इस घर की नौकरानी बना कर रख दिया। यही ना। बस बहुत हो गया। आज के बाद मैं अपनी बेटी और नातिन को खुर ही सबाल लूगी। सुन मा, मा रुझाओ मा कहा जागी नौकरानी दे पटाओ में। मा, जोड़ मुझे। जोड़ मुझे। सुन मा, मा रुझाओ मा, कहा ना जाना दे। तो आप भी उसी के बारे में सोचेगे। हाँ, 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 हाँ… हाँ, हाँ, हाँ… आजके, हाँ, आज़ी मिलेंगे तो अच्छा रहेगा। आज़ी नमस्ते। बेटी ये क्या घर आए मैमान का स्वागित करना चाहिए गुस्से मैं नहीं जाना चाहिए आओ बेटा कॉफी लेकर आओ ठीक है देखो बेटा ये मेरी बहन है नमस्ते आपके पिता से शादी होने वाली थी आपके खांदान में लड़की नहीं देना इसलिए जगडा कर रह रही है यहां के लड़के लोगों का भी इरादा कुछ ठीक नहीं है बस एक-दू महीने की ही तुबात है अगर जहर पीने की वज़े से कुछ हो जाता तो क्या करते हम लोग हां तो फिर हम सब लोग यहां पर क्यों है उससे किसी और से शादी करने के लिए छोड़ देंगे क्या हां सही का समझाईए इसे तू घबरा मत वही तेरे गले में मंगल सुत्र डालेगा और इसे कोई नह अगर आज की बात मैंने किसी के भी मुह से उसकी बात सुनी तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा मानिक राओ की बेटी आखिर भला जहर कैसे पी सकती है आपको हाट अटक आया यह जूट बोलकर महां जाकर चित्रा पोणिवा में शादी की तारिक पक्की करके आए यह बेशती है मैं क्यों सिंधा रहू मैं चलो आप लोग निकलो हम तीनों के मरने के लिए कुवा नहीं ह घतम हो गया है पानी नहीं तो क्या हुआ नाग भनी के पीश तो में अंडर ए बता टाइम क्या हुआ है दस बज रहे है दस बजे पकड़ा किया तो फिर बारा दो घंटे अंदर यहां भीट जमा हो जागी सरकस दिखानी है क्या हां सरकस ही दिखाएंगे अभी देखते जा जीजा जी जीजा जी अरे इसकी बेटी हॉस्पिटल में थी ना तब खरीद लिया होगा शहर में दुकान ढूंड़ना कोई बड़ी बात थोड़ी ना है पर पता नहीं इसे कैसे मिल जाता है समझ में नहीं आता यह तो आपकी प्राब्लम है यह सिर्फ मेरा ही नहीं पूर मैं बाद में फोन करता हूं यह बुद्धिवान का पती मेशा बिजी रहता है पता नहीं क्या दिखाना चाहता है हमें लिमिटेट एडिशन अगर काम नहीं करें तो पैसे कहां से मिलेगा इंग देख मैं मरने वाला हूं बहुत सालों से मेरे दिल में जो बाते हैं वह बोल तोड़के रहूंगा यह फिर से मुसीबत खड़ी करने वाला है अब भड़का रहे हैं आप तो क्या है है अरे तेरी जेब में जितने पैसे हैं वोई सब्सक्राइब करें मुझे जाएंगे तो साथ यह जाओ पांट लिए जाने ना मुझा आप चोड़िए अरे अपने अपटा लिगे नहीं किया रही है यहीं है जो हमारे ख़र आपकर हम पर राज करने वाली है रुके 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 आपके परवार में इससे शादी करो उससे शादी करो दो हिस्से में बट गया है ना देखे यही आप लोग की प्राबलम है परिवार में राजनीती नहीं होनी चाहिए राजनीती में परिवार हो सकता है वो चाहे किसी भी लड़की से शादी कर ले पर वो सोडा वाली इस घर में नहीं आएगी हमारा भाई है हमारे घर में यह शादी करनी पड़ेगी हाँ मिल्कुल यह तो फूट गया चाली जाइबा इतना है बचाए क्या भुक खड कहीं का कैसे ठूस रहा थो तो उस गुड़ा सिंगम से प्यार करती है क्या लड़कों ने बताया मैंने विश्वास नहीं किया हाँ मामा विश्वास कीजिए मैं सच कह रही हूँ सुन मैं उसे बिल्कुल पसंद नहीं करता हूँ हाँ मैं उसे बहुत पसंद करती हूँ उससे प्यार मत कर, ये तेरे लिए भी सही नहीं होगा, और उसके लिए भी, मेरी जिन्दगी का फैसला मैं ही करूंगी, पहले उसके घमंड को मारना होगा, उसके बाद उसकी जैदात को, फिर उसको मारूंगा, राम से, ए, ए, आवाज मत कर, पहले, उससे मैंने सिचुएशन समझे बिना ही तुम पर कुछ्सा कर दिया, नाराज हो क्या, ऐसा कुछ नहीं है, अकेला पन महसूस हो रहा है, आवाज से लग रहा है कि तुम्हारा मूड खराब है, अरे बापरे, मेरी आवाज संकर पता कर लोगी कि मैं किस मूड में हूँ, तुम्हारी आँखों को देख कर समझ सकती हूँ कि तुम किस मूड में हो, मुझे अभी तुम से मिलना है, ऐसा है क्या, अच्छा, अपनी आँखे बंद करो, अपनी रूम में सारा काम खत्म करके, तुम मेरे लिए वेट कर रहे हो, फ्रेश होकर, तुम्हारे मन पसंद पिंक नाइटी बहन कर, तुम्हारे करीब सोकर, तुम्हें कस के पकड़ कर, तुम्हारे माथे को चूम लिया, फिर तुम्हारी आखों को और फिर तुम्हारे होटों को गस के जुमिया मेरी शोना तुम्हें चल्दी घर पर लाकर साड़ी पैना कर सिंदर लगा कर तुम्हें बीवी के रूप में देखना चाहता हूं मालेक मालेक हमारे गेले के सारे पेड़ों को नश्च कर दिया सब कुछ बरभाट कर दिया उन लोगोंने हम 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 माले, हुमारे तोरों बैलो को किसी हमार डाला अच्छा नहीं हुआ यह अच्छा नहीं हुआ है कोछै वहाँ पर देकने दो अच्छा फिर उंग्षा फिर बाप्त में विखा फिर फिरंग बापा यह अच्छा नहीं पहल बेढा । मालिक बैलों को खेतों में दफना दिया है देखे मालिक पहले ये कितने खूबसूरत लगते थे अब चारों तरफ सन्नाटा हो गया है बाई सहब पाँच हजार केले के पेंडो प्यारे प्यारे बैल इतना सब कुछ खत्म हो जाने के बाद चाहे जितना बड़ा आद्मी हो दुख तो होता ही है क्या सर घर में इतना बड़ा मातम चाया है परिवार वाले आये नहीं किसीने अलग कर दिया क्या गुणा सिंगाम मातम है क्या नदी के किनारे बेड कटवाने में तेरा हथ था ना और हो सकता है उसी गुस्से में मेरे लड़के ने तुम्हारे केले के पेंड और बैलो को कि परवार करें की कोशिश की हूंको जरी तुम्हारे नहीं काम एक परिवार को भूं मिता दूगा ने ते कंदर लेकर जो स्थक्राणगा नहीं शालू मैं हमेशा आपको किसी भी चीज की जरूरत हो तो बेहिचक मांग सकते हैं उसने सिर्फ अच्छा इंसान होने का ढोंग किया था उसको अच्छी तरह सबक सिखाना होगा आपकी बेटी की शादी उससे नहीं हुई इसलिए दुकी मत हुई है मैं कर लूँगा उससे शादी अगर आपको यतराज ना हो तो जरा इन्हें समझाओ क्या सोच रहे हैं साडू भाई ये खुद हाथ मांग रहे हैं जब ये खुद आये हैं तो इतना सोचने की जरूरत नहीं है वैसे भी वो गुणा सिंगम बहुत हैंकारी है आपकी मर्जी जैसा चाओ वैसा ही होगा अरे हां के दिया इनोंने चोड़ दे बहुत दो रहा है दीदी मां चलो घर चलते हैं मां आपके बिना खर सुना सुना लग रहा है मैं भी इतने दिनों से इंतिजार कर रहा हूं कि आप आओगी मां चलो न मा घर में इतना कुछ हुआ फिर भी आकर देखने का मन नहीं किया आपको मा चलो न मा दीदे दीदे ए जुन तू भी इनके साथ मिल गई है क्या मुझसे बात नहीं करेगी मुझसे बात नहीं करना चाहती है दीदे ये मां क्या बोल रही है हमने कभी से नौकराने की तरह रखा था दीदी मुझसे बात करो दीदी मैं आपसे भी बात कर रहा हूं हमेशा मेरे सपोर्ट में बात करती थी थी न तो आप क्या हो गया आपको दीदी मुझसे जाने को कहो मैं चला जाओंगा लेकिन ऐसे खामोश मत रहो दीदी मेरे चहरे से भी नफरत हो गई है कि आपको ठीक है जब भाई कहकर आओगी ना तब देख लूँगा मामा अगर मैं सिर्फ आपका भामजा होता तो यहां कभी नहीं आता आपका दोस्त हुब बच्पन से इसलिए आया हो मामा यह सब क्या हो रहा है मामा मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा है मामा पुरुशत्म कितना बदल गया है आपके शादी को रोकने के लिए वो क्या क्या नहीं कर रहा है अपनी चांदनी के शादी उस कोडिया रसू से करवाने के बाद चल रही है चांदनी के शादी पकी करवाई है क्या वो भी है खूनी के साथ वही मेरा दामाद है अब क्या करना है कौन वो खूनी मेरी चांदनी के साथ शादी करेगा क्या मुझे गुस्ता मत दिलाओ मैं तुम सब को मार के अंदर जाओंगा मेरी बेटी की शादी मैं किसी से भी कर रहा हूँ, इससे तुझे क्या? अरे आप पागल हो गए हो क्या? तुझे शादी करने के लिए लड़की मिल सकती है, तो मेरी बेटी से शादी करने के लिए लड़का नहीं मिलेगा, तुझा ना ये सब हो क्या रहा है? मेरी बेटी की शादी रोकने वाला तू होता कौन है चांदनी हमारी खर की लक्षमी है मेरे गुस्से की वज़े से उसकी जिंदगी खराब मत करो तुझे इतनी चिंदा करने की ज़रत नहीं है जिसकी किसमत में जो लेका है वही होगा तुझा जाके उस सोडा वाली से शादी कर ले चंदनी मैं तुमसे बात कर रहा हूं रुको यह सब यहां पर हो क्या रहा है यह वह एक शराबी है एक खूने के साथ तुम्हारी शादी हो रही है तो मैं खामोश रहूँगा क्या अरे तुम चलो मेरे साथ जोड़ा हैं है आई तुम से बात कर रहा हूं तुम्हे दूसे वापनी शिदेगी की नग्सी पड़ी है न चले जाओ यहां मेरे से चंदन त्शुड़े हैं चलो म理ने से किसी के साथ भी रिष्टा चोड़ देते हैं मैं खून कर सकता हूं लेकिन शराब नहीं पीओंगा तो फिर मामा आज तुमने इतनी क्यों पीली मामा बोला तो था मेरी दीदी का पती शराब पीकर मर गया था इसलिए मैंने ना पीने की कसम खाए थी लेकिन बहुत बेज़ ज चैक रहा था लेकिन आज शम्शान की तरह लग रहा है दूसरे को रुलाने वाला इंसान खुद एक दिन रोता है मामा सबकी वचे मैं हूं कह रहे हैं इसलिए किसी से ज्यादा प्यार नहीं करना चाहिए वह यह तो जखम देगा यह जखम दिलाएगा इसलिए मैं किसी से दिल नहीं लगाता और कोई मुझसे प्यार भी नहीं करती है सही है तुछे मुझपर प्यार नहीं है चल मामा घर में चलते आजा मामा वह मंदीर है मैं अंदर नहीं जाओंगा अरे तो फिर नहां के आते हैं यह सब लोग इदर ही है ना मैं भी यहीं पर आरे मामा मामा ए रानी तुम मुझे वहां लेकर जाएगी या नहीं नानी मैं कह रही हूँ ना वहां मज जाओ मानती क्यों नहीं आज मुझे वहां जाना ही है बहुत दिनों से इस दिन का इंतिजार कर रही थी कंका तुम कार में रहना मैं बात करके आता हूं ठीक है पापा अरे सुनो कहां हो अभी आई जी बताए क्या लें गया नहीं वो सब कुछ नहीं चाहिए जी है नमस्ते आपके सामने अचानक आकर खड़ा हो गया आप सोचकर उलजन में होंगे ना कलीनिया जब कॉलेज से आ किसी तरह उनसे संभलका रात हो गई पूश्ताच करने के बाद पता चला कि वो कोड़ी आर्सु के आदमी निकले मेरे लिए मेरी बेटी ही सब कुछ है उसे सही सलामत आपके घर में सौंब दू तो मुझे चैन मिलेगा अब इस बारे में आप क्या सोचते हैं वो आप बता मैं पहुंच गया हूँ जो कुछ भी होगा आपको बताऊंगा ठीक है आओ आओ आजाओ बेटा आओ आओ आजाओ बहुत दिनों बाद आए आजाओ बैठकर बातें करते हैं अरे बाहर क्यों खड़े हो आजाओ अंदर आओ मैं यहीं पढ़िक हूँ बढ़ाया बैठने के रखा है अरे ऐसे ही बाहर बैठकर बातें करेंगे न तुम बैठो न आओ दरसल मैंने एक फैसला किया है क्योंकि मेरी उम्र हो चुकी है इसलिए मैं चाहता हूँ कि मेरी सारी जायदाद सभी बच्चों में बराबर बराबर बांट दिया जाए इसलिए सब को बुलाया है म तू वो रख ले वैभो लक्ष्मी बेटी तुझे क्या चाहिए मुझे कुछ नहीं चाहिए पापा ए तेरे बाप के दिल में क्या है ये पहले से जान ले वरना बाद में पच्ताना मत अपने बेटे को क्या दे रहे हैं पहले से ही पूछ लो आप अपने बेटे को क्या दे है अच्छी तरह से सुन ले इस जाइदाद में तुझे कुछ नहीं मिलने वाला हां मतलब आप यह कहना चाहते हैं कि हमें आपकी जाइदाद से प्यार है ऐसी बात नहीं है मैं अपना फर्ज पूरा कर रहा हूं लेकिन अब यह से बचाना क्यूं अब किसी की जिंदीगी का क उसे हो जाने दोना अगर यह जमीन जाइदाद का मालिक नहीं होता तो कोई अपनी बेटी इसे देता क्या सवाल ही नहीं उठता है इसलिए मैं जाइदाद का बंटवारा करना चाहता हूं फिर सारी मुश्किलें खत्म मतलब हम लोग जाइदाद के लालश में शादी करवा अरे अभी भी तुम लोगों को अपने बाप के बारे में पता नहीं चला तुम लोगों को तुम्हारी कीमत देकर तुम्हारा मूँ बंद करवाकर अपने बेटे की शादी कहीं और करवाना चाहते हैं तुम लोगों को बाहर बैठाकर और समधी को अंदर बैठाकर यहां क् जमीन पर आप बोलने के लिए तुझे यही टाइम मिला क्या चल निकलते हैं अब रुक जाए एसा कुछ नहीं है क्यों बिना मतलब की बात कर रहा हूं मैं कर रहा हूं है जो आया है उसकी तो जरूत है नहीं और जो आने वाला है तुम लोगों को उसकी जरूत पहले है आरे म सुना को उलजा कर जाने से क्या फाइदा होने वाला है तुझे दो अंब Cum emanogl बहुत अच्छी बात है जो मेरी बात नहीं समझ रहा है वो यहां से चला जाए तो बेतर है बापा वो गुसे में बात करें तो आप यूँ गुसे में बात कर रहे हूं तुम्हारे और मेरे परिवार के बीट जो रिष्टा था अभी और इसी वक्त से वो टूट गया है मेरे मरने पर भी मत आना वरना तुम बाप के रिष्टे से आओगे और ये मामा के रिष्टे से आएगा वो क्रिया कल्म का सामात मुझे अभी दे दो मैं चली जाती हूं यह पापा आप यह कैसी बाते कर रहे हैं यह सब अपने मुझे नहीं बूल रहे हैं पापा कोई इनको भड़का रहा है लेकिन आप गुसे में कुछ मत बूल दे नहां पापा दिदी शांतु जाकर ले आओ कफन वरना तुम भी इस घर से चली जाओ मारू जाओ मा मालकेन मतलब हमारा भी अंचाम यह हो बाक्या आप जो कह रहे हैं बिल्कुल भी सही नहीं है गलत है हाँ सही का ठीक कह रही हो इज़त देने की बात करके बेज़त कर रही हो खुश रहो हमारे चार दामाद अलग-अलग कोक से जन्में है इसलिए उनकी सोच लेकिन तुम सब तो एक ही कोक से जन्मी हो फिर तुमारी सोच अलग कैसे हो सकती है तुम लोगों का ख्याल रखने के लिए एक लड़के को जन्म दिया था आज जबकि वो तकलीफ में है तो तुम सब स्वार्थी हो गई हो हमने जिस फसल को अपना बच्चा समझा वो होते नहीं देख सकता मैंने उसी दिन इससे कहा था कि अगर हमारे परिवार में से कोई एक भी यहां नहीं आया तो तेरी शादी नहीं होगी तुम लोग आओ या ना आओ ये शादी तो ज़रूर होगी और ये फैसला मैंने सोच समझ कर लिया है लाइए मुझे दीजिए क्योंकि मुझे अपने बेटी की खुशियां प्यारी है आप लोग मुझे माफ कर दीजिए आप लोग को आपस में जगरने की ज़रूत नहीं है आपके परिवार को मैं बिखेरना नहीं चाहता आप इसकी शादी कहीं भी करवाईए आपके परिवार को तोड़ने की वज़ क्या मारने आ रहा है क्या मेरे जिजा जी को बेच्जट करता है जाब बहुलता है क्या दिखाऊ आपके अधर क्या क्या करता हुआ अरे रुक्यें क्या दरए अरे क्या दरए आपके शांतों जाए आपके अरे क्या हो रहा है इसका जवाब तुम्हें देना होगा महरबानी करके सब लोग यहां से चले जाएए मैं कर रहा हूं चले जाएए दादी मेरी एक मदद कर सकती हो बोल मेरे बच्चे क्या करना है आज तक मैंने तुम लोगों से कुछ नहीं मांगा है नब्बे साल की हो गई हूं सब लोग मिलकर मंदिर में मेरे सिर पर एक लोटा पानी डाल दोगे तो मैं चैन से मर सकूँगी मेरी आत्मा को शांती मिल जाएगी जब बुलाएंगे तब जाएंगे जब जाने के लिए कहेंगे तब चले जाएंगे हमें मेरी बस समझ के रखा है क्या अरे चला मामा आबे एक दिन की बारिश से तुम्हारा सारा रिष्टा शक्कर की तरह पानी में घुल गया इतना जब तक मैं जिन्दा हूँ तो मुझे मिलने नहीं आई जब मर जाओंगी तब मुझे माला पहनाने तो आएगी न या फिर उस वक्ट भी नहीं आएगी तेरी उस भटबटी पर बैट कर मेरी तो कमर ही तूट गई चलना बे मुश्किल हो गया है बेटा तेरी सब ही बहने आने को तयार है दादी के प्रोग्राम में पुरा गाहाँ आएगा तो सब दीदिया नहीं आएगी क्या घर का काम है तो करना ही पड़ेगा फ्रसौन आरहे हो हमारी कारिक्रम है मैं नहीं आ रही होँ चलने मंदिर की कितनी सिद्य चेड़ी होंगी हमें मुश्कुराते उए जाना चाहिए आ पर होलाहिन नहीं आ रही हूंUM Ain आ रही हूं 日 API थाट अर्ट कि ए अदे नो तक भाम सदुन ऩ니다 इम झार के दिए इतन्हीं आदिए भार्ट को हुआ हैंनक कि दो मिश्स प्छाम्ति हां है इसने थे कि पर शुद्थवां जाहित थे नहीं थे जो क्षवें सब्सक्राइब आलो थे फिरुड हैं आजा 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 बोल क्या हुआ जी तामर मलालन सेंड यार का इस गाव में बहुत बड़ा नाम है तुम्हारे घर में जो ये खाना देने वाले हैं उनके लिए मैं इलाम नहीं कर सकता कोई भी एरा-गेरा आजाता यहां पर कि थो शुआ मेरी बात ता सुनिया तो नाम बड़ी चीज होती है क्या हुआ मीनी बस ने यू-टर्ण को ले लिया यू-टर्ण लेकर क्यों जा रहा है आए नमस्ते आई आई आओ बिटी कि अ कि आई आई नमस्ते अज़शा बिटी वेलकम वेलकम आपना नमस्ते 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 चलिए चलिए इतनी अकड़के क्यों चा रही है आए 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 नमस्ते यह किन्साने जो गिना बुलाया आता है बहुत सही आदमी आई आए आए नमस्ते नमस्ते आ रहा हूं रहा हूं रहा हूं रहा हूं भाई भाई, इस फंक्षन में घुस कर, दंगा करके, तुझे मारने का प्लैन किया है, जरा बच कया है, ठीक है ना, बता दे रहा हूं, नमस्ते, कितने लोग है? अपने जीजा से समल के रहना, सबका खोका पूचा दिया, समल के रहना, नमस्ते नमस्ते आता हूं, मेरा फर्स तब बताना, बता दिया, ठीक है न, नमस्ते, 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 क्या मामा, बेकार इंसान है वो जिससे आप खड़े हो गर के बात कर रहे थे, आदमी रखना सि वो अपनी पार्टी गया है, चला जा देखते हैं, जीती रहो बेटी, हमेशा खुश रहो, अरे आप, आप का पैर छुना तो मेरा सो भागे है, आप जाएए न, तू जो कुछ कर रहा है, वो हर किसी के बस की बात नहीं है, बेटा, तेरा दिल बहुत बड़ा है, हमेशा खुश रहो, सदा सहागन रहो बेटी, हाँ, आप से ही बोलना हो, इस फंक्शन में आकर आप लोगों ने इसकी शोबा बढ़ाई है, कम से कम खाना वाना खा करके जाईएगा, आप तो ऐसे जा रहे हैं जैसे पराया में आये थे, गाली दिना तो मुझ पे दो, ऐसे दिल में रख करके मत घुमो बाई, आग है तो बुजाना तो पड़ेगा ही न, खाना खाकरी जा, अरे सुनो, इस घर की लड़की से शाइदी किये, इस नाते यहां आया हूँ मैं, मेरा मुझ मत खुलवाओ, आपके अंदर अकड़ और घमट कुछ जादा ही दिख रहा है मुझे, अपने आपको जंगल का शेर समझते है आपको जरा भी अकल है क्या तो यहीं थोग दोना बेटा, गुस्सा कच्रे की तरह होता है, कौन मैं गुस्सा कर रहा हूँ, मैं बस एक सवाल पूछना चाहता हूँ, कि मेरी बेटी से बढ़कर उसमें ऐसा क्या है, क्यो मेरा मुझ मेरा मुझ खुलवा रहे हो, सुनिए, आपको जरा भी अकल है क्या, सबकी वज़े वो है और आप उससे बात कर रहे हैं, वो तो ऐसे खड़ा है, जैसे कुछ हुआ ही ना हो, मासूम बन कर, मुझे तो लगता है अपने ससुर को यहीं कहीं छिपा कर रखा होगा, हमें यहां बेज़दी करवाने के लिए बुलाया हाँ, भाई भाई कहकर इसको हमने सर पर उठा कर रखा था, लेकिन इसने तो हमारे दिल को मटके की तरह तोड़ दिया है, आज तक हम सब बेहनों के बीच में जित्ती भी खुशिया थी, आज वो खुशिया रही ही नहीं, सब लोग एक दूसरे को मुझ फेर कर चली जाती ह अपना पर नाम की कोई चीज रही ही नहीं, तूसरे की खुशियों के लिए तुमने हमारी खुशियों की बली चड़ा दी, उसमें ऐसा क्या है जो तू उससे पसंद करता है, अभी भी ऐसा नहीं कह रहा है कि उससे चोड़ कर लेता हूँ, यह सब क्या क्या रहे हो तुम ल अपने दिल पर हाथ रख कर सोचो, क्या तुम्हारा भाई तुम लोगों के लिए अच्छा साबीत नहीं हुआ, तेरा पती बेरोजगार था, उसे मीनी बस खरीद कर किसने दी, तेरे भाई नहीं दी थी ना, कर्स से पैसे लिए थे, आज तक उस बस के लिए कर्जा भर रह अर्तव यहार में तुम लोगों के लिए क्या नहीं किया उसने, और तुम लोगों के जलन दिन पर, जो किया इसकी उलाहाना मत करो, इससे बहतर होता कि नहीं करते, यह बोल रही है तो इनको बोल ले दो ना मा, मैं इनको कोई उलाहाना नहीं दे रही, बस इनने सब याद क्या मैं नहीं चाहती कि मेरी बेटी की बेटियों की शादी बड़े अच्छे घर में हो, लेकिन मुझे नहीं पता था कि ये लोग क्या चाहती है, किस तरह की बाते सोचती है, क्या एक मा के दिल में अपने बेटे के लिए कुछ इच्छाय नहीं हो सकती, क्या मेरा दिल नहीं कोशिष किये तुम लोग जानती हो कि जो जिम्मेदारिय ने घंपा ऑच की यू युजी अ उव 11 हुजुँ अमेन आप से कैसी बहें Christopheru तूम लोगों थो तुम लोग anak अकेला कर दिया है मेरे बेटे को हलो लाइन पर हो क्या कहा मर गए हम इसके पावन मन को कोई समझ नहीं पाया हम लोग तेरे पैर दोकर पानी पिये तब भी कम है माफ कर दे हम सबको बहुत भला बुरा कहा न हमने तुस्से मेरे पाते कि कितनी मतत किये तुने इस बार माफ नहीं करेगा कि अपनी बेहन को बढ़ा दिल है तेरा माफ कर दे सॉल्ह साथम मुझे माफ कर दू अरे की बाट ने यही कुस्सा है न आपके मन में इस लिए एक दूसरे से इस तरह मूँ पेर कर जा रहे हैं चाओ तो मुझे गाली दो, यहा आप लोगों को हक है मुझे मारना है तो मार लो मेरे साथ जो भी करोगे मैं सहलाओंगा लेकिन महरवानी करके मुझ से बात किये बिना मत रहो, वो मैं सायज नहीं कर सकता, आप लोग जो कुछ भी कर रहे हो ना वो भी, एक तरह का प्यार ही है, और मैं भी जो कर रहा है, अब याप लोग मेरा गुनह बता रहे हो, कि मैं ने आप लोगों के कहने परशादी नहीं की लेकिन कोई मेरी मजबूरी समझ सकता है मेरी परवरिश के बारे में बात करने लग गए आप कहरे हैं कि आपने मुझे हैसे पाला उस बात के लिए मैं आपका कर्जदार हूँ और ये भी ऐसा ही बात कर रही है कह रही है तेरे बचपन में मैंने तरह मुर्णन करवाया था अरे लेकिन इसका मतलब यह तो नहीं हो सकते न कि मुझे उसे प्यार हो जाए जब भी मैं उसे देखता हूँ तो उसके चहरे पर मुझे अपने वेन दिखाए देती है मैं कैसे अपना घर उसके साथ बसा सकता हूँ अरे मुझे बचपन से आप लोग देखते हैं आ रहे हो आपकी इच्छा की अनुसार अगर शादी करूँ तो दो लोगों की जिंदगी बरबाद होगी मैं किसी के मन को ठेस नहीं पहुचाना चाहता दीदी के मन को ठेस नहीं पहुचनी चाहिए रिष्टेदारी तूटनी नहीं चाहिए इसलिए 40 साल के मामा से 16 साल की लड़की की शादी करवा देते हैं वो बच्चों को जनम देकर आभी भी तकली भोग रही है अगर मैं इससे शादी करूँगा तो इसको दुख होगा और अगर उससे शादी करूँगा तो इसको दुख होगा दोनों को भी कोई दुख ना हो इसलिए मैंने बाहर जाने की कोशिश की और वो मेरी सिंदगी में आए और हम दोनों एक दूसरे को पसंद करने लगे शायद भगवान की यही इच्चा इसलिए मैंने आप सबको बताया और इस बात को लेकर आपने एक दूसरे से मूँ फेर लिया ठीक है अभी बताईए मैं इससे शादी करूँ कर लेता हूँ या चंदा से शादी करनी है या फिर दोनों से शादी करनी है बोली है अपने धरम में दो शादी करना कोई बड़ी बात नहीं है आप लोग जो बोलोंगे हो मैं कर लूँगा लेकिन यह रिष्टा नहीं तूटे किसी का दिल दुखना नहीं चाहिए वरना मुझे बहुत तकलिफ होगी रिष्टेदारी में शादी करके हर कोई खुशी रहता है बेटा तुम भी कर लो मुझे नहीं चाहिए मुझे ये बातें करना हसना मिल चुल कर रहना मुझे किसी में अलक अलक चीज़ें पसंद नहीं है पर सर्फ तुम में पसंद है गुणा तुम हमेशा ऐसे ही रहना अच्छी बात है इसके कोई पिता नहीं है तो इसी से शादी करवा देते हैं मुझे से शादी करने के लिए तुम तयार हो ना गुणा शादी कर लूँगा तुम खुश तो रहोगे ना गुणा कोशिश करूंगा मैं तुम्हें किसी चीज की कमिनी होने दूगा आपको रोना भी आता है यह मुझे नहीं पता था आपको रोते हुए देखूंगे ऐसा कभी नहीं सोचा था सब को असाते हो सब के लिए जोकर बनकर घूमते हो लेकिन आज हम सब को हम सब कुर उला दिया गुड़ा ऐसा क्यों किया गुड़ा ऐसा क्यों किया गुड़ा ऐसा कुछ नहीं है यह हमारी जायदाद है जिस लड़की को यह पसंद करता है अगर किसी ने रोकत उसके टुकड़े टुकड़े कर दूंगी मेरी मा अभी इसके गले में मंगल सुत्र पहनाने को क्या रही है इन लोगोंने मुझे बुलाया ऐसी लिए यहां आई हूँ मेरे पापा इस रिष्टे के लिए राजी नहीं होगा डरो मत बेटी मेरे मामा बहुत गुस्से में है हालात अपने आप परिस्थितियों को बदल देता है मैं तुम्हारे पापा से बात करूँगा निश्चन्द होकर जाओ हमने तुझे अपने परिवार का हिस्सा समझा था उस कोड़ यार सुने हमारे परिवार के गले पे तलवार रखी है मेरे सामने और कोई रास्ता नहीं है मेरे सारे रिष्टेदार नीचे बैट जाओ आस-पास में कोई नए चरा बैठाए है चुपकर वार करता है कायर मर्द का बच्चा है तो सामने आकर मेरे बेटे से मुकाब्ला कर चलो वे चलो आज़ो चलो चलो बैट बैट वो जल्दे बढ़ाओ सुन बेटा इसे इसके घर पर पहुंचा दे ठीक है पापा गोड़ा सिंगाम तेरा बाप मैं मर्द हूं कि नहीं यह पूछ रहा था इसलिए मैं यहां आया हो सिर्फ तू लड़की उठा सकता है क्या मैं भी उठा सकता हूं तूने एक को उठाया मैंने दो लड़कियों को उठाया दो नहीं भाई तीन अरे बच्चों को भी नहीं छोड़ेगा क्या उसको यहां छोड़के बाकियों के लेकर चलो उत्रों अरे ओ लड़कियों हाई गुड़ा डर लग रहा है क्या डर हमें क्यों डर लगीगा जब तुम हमारे साथ हो चुट्डे मामा अच्छी तरह से पिट्राय करना हम फाइ मैं जिसको मारता हूँ ना उसका वसन कम से कम पचास किलो होना चाहिए तुम दोनों अंडर वेटो गेट आउट चलो आओ अच्छा वैसे इसमें कोई किसान है क्या वो लोग मेरी तरफ आ जाओ किस लिए किसान के पेट पे पहली इलाज पढ़ चुकी है ना उसको मैं भी मारूं क्या किसान किसान को नहीं मार सकता है इसलिए बोल नहीं किसान के पास ही जायेगा ना जा रहाँ मैं और यहां पर फीपिश शुगर हार्ट पिशंट ऐसा कोई है क्या अगर है तो इस तरह आ मारोंगा ना? मारो रे! एनकी हट्टी पसकी एक कर दो! झार कि एक कर दो पर जे हाँ! कि एक कर दो! मैं झार कर दो! कुछ भपार सके पार त। ही याल एे एे ये एए! एए ए living मुणिए नियु मेल मुणिए राह् एएły how गय खिर ठाल मैंने जिनको आपने भाई की तरह पाला था उनको तुम लोग ने मार आला हाई फ्रेंज आज हमारे घर में शादी है हमारे गुणा से घम की अरे आओ आओ बेटा आओ देख रहे हो आज हमारा पूरा परिवार यहां इकठा है तो कितना अच्छा लग रहा है इसे कहते हैं खुशाल और भारा पूरा परिवार चलो अच्छा है कम से कम सब लोग एक तो हो गए स्टॉप हमें भी चलना आता है यह जाओ यह शुरू हो गया देखा हलो वोट्स गइंशन आओ यह बेचाना परी पेदा हुई है अपने घर में मालक्षमी आई है मा ने चाल लड़कियों को जनम देने के बाद पांच पे लड़की को जनम दिया अभी भाई का क्या अगला बेटा होने वाला है फैमिल प्लानिंग करने के लिए बोल दिया है क्यों है यह क्या बोल रहा है बेटा लड़का पेदा नहीं होगा क्या बच्चों में लड़का कर दो कर दो कर दो कर दो